नमस्कार, स्वागत है आप सभी का India News और इन खबर पर मैं हूं प्रियांशी। अपने जीवन में आप भी ग्रहों को लेकर परेशान रहते हैं या फिर ग्रहों के बारे में जानना चाहते हैं कि आपके जीवन में जो ग्रह होते हैं वो क्या रोल अदा करते हैं। आज हम चंद्रमा ग्रह के बारे में बताएंगे कि चंद्रमा ग्रह का जीवन में क्या रोल होता है, उससे क्या समस्याएं आती हैं, क्या लाभ मिलता है, सब कुछ आज आप जानेंगे। तो इस विषय को ध्यान से सुनिएगा। हमारे साथ देश के जाने माने ज्योतिषाचार्य Acharya Kishan Maheshwari जी हैं। महेश्वरी जी राम राम। महेश्वरी जी, चंद्रमा ग्रह का जीवन में क्या रोल होता है और केंद्रुक का क्या रोल होता है, ये भी बताइए।
देखिए, बहुत बढ़िया सवाल किया। चंद्रमा बहुत छोटा ग्रह में गिनती ज्योतिषियों के नज़र में और सभी के नज़र में होता है। चंद्रमा कुछ नहीं है, चंद्रमा तो चांद मामा, चांद मामा, ये पूरा गेम चंद्रमा ही खेल के निकलता है लाइफ से। 2.5 दिन में ये अपना घर चेंज करते हैं, सबसे तेज गति से चलने वाले। देखिएगा कि चंद्रमा का सबसे सुंदर विषय ये है कि अगर मानसिक विचारों से बंदा सही है, यानी विचार समझ जो सही सोचता है वही समझ लीजिए चंद्रमा बढ़िया है। अगर सोचने की शक्ति कमजोर है या सोचने की शक्ति ही खराब है तो समझ लीजिए आपका चंद्रमा 100% खराब है। चंद्रमा मनसो कारक, सूर्य आत्मा सो कारक। चंद्रमा महाकाल पुरुष कुंडली से चतुर्थ भाव का स्वामी है, यानी कि जहां से भौतिक सुख साधन सारी व्यवस्था देखी जाती है, घर मकान प्रॉपर्टी, वो चंद्रमा यानी 4 नंबर से देखा जाता है। किसी भी जातक का अगर चंद्रमा देखना हो कि खराब है तो उसकी एक पहचान आपको पहले बिना कुंडली के बताते हैं। उसकी मां मौसी दुखी होंगी या किसी न किसी तरह से उसके यहाँ पुत्रियों का आगमन ज्यादा होता है। ऐसे बेटा बेटी में कोई अंतर नहीं है, परंतु ज्योतिष है इसलिए हमें ये सब बताना पड़ेगा। अब आपको कुंडली में बिना चंद्रमा देखे कैसे पता चले कि चंद्रमा बहुत ज्यादा पीड़ित है, वो आपको विषय बताते हैं। देखिएगा, गरीब होना कोई पाप नहीं है, परंतु गरीब होना आज के समय के अनुसार सबसे बड़ा कष्ट और दुख है। कौन है गरीब लोग? जिनका चंद्रमा खराब है। आप अपनी पत्रिका निकालिए, अगर आप 15 से 20 हजार रुपये महीना कमा रहे हैं तो इसका मतलब आपका चंद्रमा बहुत ज्यादा खराब है। जितने भी हमारे देश के अंदर भिखारी जो भीख मांग करके अपना जीवन व्यतीत करते हैं, किसी की पत्रिका निकाल के देख लीजिए, सबका चंद्रमा खराब है। जो रोज पैसा मांगते हैं, रोज पैसा कमाने के लिए निकलते हैं, समझ लीजिए चंद्रमा बहुत खराब है। रोज का मतलब रोज ही कमाते हैं, परंतु एक होता है ऐसा काम जिसका पैसा हफ्ते में, महीने में, 6 महीने में आता हो, जैसे प्रॉपर्टी डीलर, आज वो डील करते हैं तो 1 साल 6 महीने बाद पैसा आने लगता है, परंतु भिखारी रोज पैसा मांगता है। और चंद्रमा क्या है, हमने बताया था कि संयम, भिखारी को एक पैसा भी इस बात का संयम नहीं, किसी ने कहा आगे चल तो वो प्लीज नहीं बोलेगा, वो रिक्वेस्ट नहीं करेगा कि भाई दीजिए मुझे, वो अगली दुकान पे चला जाता है। इसका मतलब चंद्रमा उसका बहुत ज्यादा खराब है। रोज पैसा मांगने के बाद भी उसकी 20 साल, 30 साल, 40 साल स्थिति वही है कि वो रोज ही मांगने आता है, और थोड़ा सा भी उसके अंदर ये सेंस यानी पावर नहीं है कि वो 2 मिनट रुक करके किसी को प्लीज बोले। यहां से चंद्रमा सबसे खराब स्थिति में पाया जाता है। हमारे देश के अंदर बहुत काफी गरीब लोग हैं। मेरे कहने का अर्थ ये नहीं था, मेरे कहने का अर्थ ये कि हम चंद्रमा के विषय में बात कर रहे हैं। मेरे को बताना पड़ेगा, जब तक मैं आपको नहीं बताऊंगा तो आपको समझ में ये नहीं आएगा कि मैं चंद्रमा के विषय में क्या बताना चाह रहा हूं। किसी भी जातक को सुख की कमी हो, धन की कमी हो, मान इज्जत प्रतिष्ठा भी इससे देखा जाता है, क्योंकि चंद्रमा रानी है, सूर्य राजा है, तो जितना राजा का बल होता है उतना रानी का भी बल होना चाहिए। रानी के भाग्य में अगर सुख नहीं है तो राजा कुछ नहीं कर पाएगा। सुख, हम सुख की बात कर रहे हैं। तो चंद्रमा को नजदीक से समझने के लिए हमने एक उदाहरण दिया। अब चंद्रमा से बनने वाले सारे योग आपको बताते हैं। देखिए, चंद्रमा अगर अकेला घर में बैठा और उसके आगे पीछे दोनों घर खाली पड़े हैं तो उसे केमद्रुम नामक योग कहते हैं। ये योग वाला जातक को यही नहीं पता चलता कि समस्या आ कहां से रही है, वो इन के इन प्रकार दुनिया के उपाय करते घूमेगा, उसे पता नहीं। इसका भी उपाय हम बताएंगे। चंद्रमा मंगल के साथ बैठता है तो महालक्ष्मी योग का निर्माण करता है। चंद्रमा अगर राहु के साथ बैठता है तो चंद्र ग्रहण का योग निर्माण करता है। और चंद्रमा अगर शनि के साथ संबंध बनाता है तो शनि महाविष योग का निर्माण करता है। दोस्तों, चंद्रमा को लोगों ने मामूली सा ले रखा, चंद्रमा हमारे जीवन में सबसे बड़ा रोल अदा करता है। अब आपको बताते हैं चंद्रमा को बैलेंस करने का सबसे सुंदर उपाय। देखिए, चंद्रमा की दशा 10 साल की होती है और चंद्रमा जिस घर में भी बैठता है कोई ना कोई उस घर से संबंधित उसके जीवन में लाभ और हानि दोनों चीज होती हैं, अपने अपने गोचर के हिसाब से जब वो भ्रमण करता है।
चंद्रमा को सबसे सुंदर उपाय यह है कि अगर कोई शिवलिंग पे एक चांदी का चांद बनवा ले और उसमें 3 डंडी चांदी की लगवा के शिवलिंग पे स्थापित करके अगर उधर अभिषेक करता है तो निश्चित उसका चंद्रमा बैलेंस होता है। अगर कोई सोमोती मावस आ जाए, आती रहती है 2-4 महीने में, 100 मोती बाजार से लेकर के कच्चे दूध में डाल के अगर उससे रुद्र अभिषेक करता है कोई जातक तो चंद्रमा को ठीक होना पड़ेगा। प्रत्येक पूर्णिमा के दिन अगर कोई खीर अपनी सामर्थ्य के अनुसार बना करके गरीब लोगों को अगर वितरण करता है तो उसका चंद्रमा बैलेंस होने लगता है। चंद्रमा खराब वाले कभी भी काला और नीला वस्त्र धारण ना करें, वो वाइट कपड़े पहने और सफाई विशेष रखें। अगर कहीं भी एक्स्ट्रा पानी का व्यय हो रहा है तो समझ लीजिए चंद्रमा उनका कहीं नहीं खराब है। जैसे नल का टपकना बाथरूम में, कहीं से भी पानी अगर खराब हो रहा है तो चंद्रमा उनका खराब कहीं ना कहीं चल रहा है। आप चंद्रमा को बैलेंस कीजिए। ये हमारे भौतिक सुख साधन का पहला ग्रह है। चंद्रमा के विषय में एक और आपको जानकारी देते हैं। अगर जातक प्रत्येक दिन थोड़े से चावल कच्चे दूध में डाल के शिवलिंग को अर्पित करे भोले बाबा को, तो भी चंद्रमा बैलेंस होता है। अब आपको एक अद्भुत और उपाय बताते हैं। एक चांदी का छल्ला बनवा लीजिए और अपनी माता जी के हाथ से पूर्णिमा के दिन आप अनामिका उंगली में उस चांदी के छल्ले को धारण कर लीजिए, निश्चित आपका चंद्रमा बढ़िया होगा। आशा है विषय समझ में आया होगा। आप सभी को नमस्कार।